नमस्कार सर, नमस्कार जी सथ साहिज, क्या तुम नाम है जी आप जीका, मैं रामसन दास है, सारे कहां से आई आप, मैं जीन से आँ हूँ, हर्यान से, सारे क्या काम करते हैं आप, मैं सरकारिय ध्यापक हूँ, सारे परमसन सत्कुर रामपाल जी महराज से, नाम उदेश लेने पिदा जी थे या मरे ताउच अच्छा से पूरी की पूरी पीधी ने राधा फम ब्याइज से नाम ले रिखा था और फिर बीट में मैंने जो है सरसा से नाम उपदेश ले लिया था लेकिन मुझे किसी प्रगाय कोई लाब नहीं हो रहा था कि संद्गुर्मित सिंग जी तेन अप दिया लिए तो बकति संद्गुर्मित सिंग केंग से से अपको क्या लाब हुआ मुझे उस भक्ति से कोई लाब ने हुआ उन्हों तीन नाम का जाब बताया और मैंने काफी कोशिश की नाम जाप परने की बहुत ज़ाजा कोशिश की लेकिन फिर भी मुझे कहीं कोई रोजगार में या कोई आर्थिश्टिती में या किसी प्रकार की कोई अजहात में किलाव नहीं हो रहा था अजहाता तब 10-10-20 दिन महिना महिना सेवा करता था लेकिन फिर भी अंदर से मुझे ऐसा महिसूस हो रहा था कि तेरे अंदर कुछना कुछ बहुत बड़ी कमें हैं और यक्रे क्या बगति दे क्या भटी दे अपको शंद गुरुमित सिंग जी ने क्या को नाम में जाप को ने के लिए हैं उन्हें मुझे अकाल मुर्द सबस़ृपी राम डे ऐसी शाट पुरषtak पुरुषेतीन मंत्रों अने दी थी मुझे तो जो बक्ति संद्गुर्मित सिंग जी राम रहीमना को दी अकाल मुरत शत्त पुरश सब्द सरुपी राम जो बक्ति आपने की और आपने वहां सेवा भी की और एक-एक महीने तक आप बता रहे हैं वहां आपने सेवा की कोई आपको लाब नहीं मिला किसी भी फिल्ड में तो फिर सर आप परम संद्गुराम पाल जी महाराज की सर्ण में कैसे आई हैं मैं जो है मेरे पास लगबक 6-6 डिग्रियां हो चुकी थी में में इंगलिस बेड जेबिटी एममेड सारे ही मैंने कॉर्शि पीए हुए थे और फिर मैं मेरी बहन है विम्ला देवी जीन पटेला चौक से जी जा जी महाविर जी बिम्ला जीदी ने नाम ले इरकर था ता मैं और मेरी मेरी साधि भी हो गई थी मैं और मेरी मिशी जोन कि अच्छे संस्था में लग जाता था लेकिन कुछ दिन बाद क्या होता था होता था मेरा काम लएचा काम सनी रख्ता था जाता था यानी कि तो चार शॉपने के भाIF को जगें नहीं पर इस संसार में बिल्कुल नहीं है, मेरा बिल्कुल मन उपक चुका था और मैंने ये भी कह दिया था कि बहन जी मुझे ऐसा मन करने लगा, जैसे कि मैं ससाइडी कर लूँ, इस से अच्छा इस लाइफ का कोई फाइदा नहीं है, तो मेरी बहन ने मुझे का कि रामसरन भाया, तुम ऐसा करो, मैंने एक गुरू बनाया है, सत्कुर रामपाल जी महराज, करौथा में नाम देते हैं, तुम एक बार वहाँ जा के देख लो, लेकिन बहन जी ने बता कि वहाँ आपको सभी देवी देवता, यानिकि मैंने नाम भी ले रिखा तर रफी देव रामपाल जी ने, तो उन्होंने का कि आप जाके देखो, मैंने का कि घरवाले से बात करूँगा, लेकिन बहन जी बोली कि घरवाले तो मना करेंगे, मैंने का कोई बात नी मना करेंगे, लेकिन फिर मैंने सोचा, मैं नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन एक बार करूथा में जाके देखूंगा जब मैं करूथा में वहां पहुंचा क्योंकि मैं अपने आपको बहुत ज़्यदा पढ़ा लिगा बहुत ज़्यदा एजुक्रेटिड परसन मानता था और मैंने वहां पर जाके जब गुरुजी ने प्रजेक्टर पर जो है सारे परमान दिखाए मेरी नाम से जोड़े हुएं लेकिन मैंने देखा कि यह जो गुरु हैं यह कुछ अलग किसम के हैं अलग त्रहे के हैं और उन्होंने जब परमान दिखाए तो मैं अपने आपको जब एजुकेटेटिड मानता हूं तो मुझे परमानों को भी मानना थे यह तो मैंने देखा कि मरपन कर दिया है परमपिजा परमेश्वर बंदिख और सत्कुराम पाल जी महराज है कभीर परमेश्वर जब तुमीं चारों वेदों में हो सब कुछ सभी जाए तुमीं हो तो आप से ओपर कोई नहीं है मैंने दंडोत परनाम कर लिया और परमात्मा की स्रण में उसी दिन ऐसी चलते चलते तीन चार साल बीट गए फिर मैंने गुरुजी से बार बार मेरी यही प्रासा करता रहता था लेकिन गुरुजी ने एक दिन मेरे को एक दोहा बोला और गुरुजी ने कहा कि राम नाम रच्टे रहो जब तक घट में परान और कभी तो दीन दयाल के भनक पड़े की कान इस परमात्मा की वानी ने मेरे हर्दे में एक दम ठंड़क पैदा कर दी मैंने सब्दा कि परमात्मा मेरी एक दिन जरूरु सुनेंगे और लगबग फिर क्या हुआ एक हफता हम कभीर जनती पर मुरुजी ने रहे और इनके एक हफता के अंदर मैं जब घर गया तो मुझे एक बहुत करोड़ा पती अर्बापती जीन्द की लेडी जीस की संस्था थी खुद की वहां मेरे डाकुमेंट पड़े हुए थे वो लेडी जो है ढूंडती हुए मुझे घर घुम रही है और मेरा नाम पता घरवालों से पूछ रही है जब जिन में रह र लेडी जीन की माने हुए लेडी है आदर सिनीश कंडी स्कूल उसका है जीन में अब तो बंद हो चुका है और उसने वो मुझे ढूंड रही है और उसने कहा कि यह फोन नमबर दे के आप जाना मैं उसके पास गया यानि उसके लड़का नहीं था मैं उसके गया मैंने हाज को नमस्कार की मैं नमस्ते वो बोली आप रामसन है मैंने कहा मैं रामसन हूं और बंदिश और सद्गु रामपल की दया ऐसी हुए कि उन्होंने मुझे पाइंट में लेटर के दे दिया कि बेटा ऐसा करना यानि मेरे 900 पे शालरी तूस्टें 2005 में और उसने कहा कि तेरी शा कि मैं अद्गु रामपल जी रामसन हो नहीं कर सकता है मैंने परमात्माप फोटो पिख्ष लगाया तीन तीन मुझे पीम दिये एक बैल बजाता तीन तीन आते और मैं सोच रहा हूं यह क्रमाशी क्या हो गया मुझे बड़ी हजानी हूई परमात्मापरमपिठा परमेश् पूजाए लेकिन मेरा आशा जिंद्धी में चम्तकार नहीं हुआ और फिर आइस्ता मुझे वहां से फिर दूसरे स्कूल में और भी जाता चली के साथ कोई और जो है स्कूल का मालिक मुझे ले गया और मेरी शालरी उननीस आजार उपए पहुंच गई और मैं बिलकुल हैरा सब्सक्राइब कर दो कर दिया मैं किसी से किसी परकार की भी कोई ठगजी कोई कोई नहीं की मैंने कभी भी नाम लेने से पहले भी नहीं की और नाम लेने के बाद तो बिलकुल परमात्माने मुझे इसने नहीं बताए गुरूजी ने का कि बेटा तु भुखा रहना एक टाइम लेकिन कभी किसी के साथ बही मानी या किसी परकार की ठगजी मत करना मैंने का ठीक है गुरूजी फिर कुछ दिनों के बाद क्या हुआ जुलाना के अंदर हिंदू स्कूल में आजे प्रिंस्पिल के रूप में कारी कर रहा था और वो बहुत अच्छी संस्ता है वहां मुझे बहुत अच्छी शेलरी मिल रही थी और इसके साथ-साथ मुझे को उफर आने लगे क्योंकि मेरा साथ-साल का एजे प्रिंस्पिल का एक्स्पिनिस हो गया था और जगे से मुझे उफर आने लगे दूसे दूसे स्कूलों से आपको 20,000 देंगे आपको 22,000 देंगे इसी बीजिए परमात्मा ने क्या करा मेरे मेरा जो गुर्मिन्ट जॉब के महाराज ने हमारे उपर बहुत दया कि बहुत दया कि मैं बगंच समाज को क्या संदेश जेना चाहता है ने म ispenland को या झारिक भगत समाज के साथ सबीuję Touch video और पढ़े लिखे लोगों को मैं एक ही संदेश जहना चाहता हूं द्धा और मैं जो Vice President of India से समानित हूं, जितने भी आज तक CM बने हैं, तिन्नो CM से मैं समानित हूं, लगबग 6 District Deputy Commission समानित हूं, मैंने अपने जीवने बहुत किस्क किया, और सभी को मैं एक ही संदेश दिना चाहूंगा, प्रमात्मा सत्गुरामपाल जी की तरफ से, कि अगर आप वास्तित्ता में पढ़े लिए हैं, वास्तित्ता में educated हैं, then you can adopt the method of सत्गुरामपाल जी महराद, because it is all depends and all basis of our spiritual, जितने भी हमारे गरंथ हैं, जितने भी हमारे वेद हैं, जितने हमारे सार्थ हैं, उनके ओपर आधारित हैं, कुछ लोग मुझे वोलते हैं, कि सर आप पता नहीं क्या बात है, सद्गुरामपाल जी तो किताबों में दिखाते हैं, तो मैंने सोथा, हम आज तक जितने भी हमने डिगरियान ली हैं, जितने भी हमने पढ़ाई कियें, सब कुछ जो किताबों से तो कियें, first class में, LKG में, नरस्री में जो बच्चा जाता है, स्टार्टिंग में उसके आद में बुक दी जाती है, लोग बोलते हैं कि आप ये गुरुतों किताबों में दिखाते हैं, अरे कमाल की बात है, इन लोगों को ये समझने हैं, नूटन्स की थूरी आज हम पढ़ रहे हैं, नूटन्स की थूरी से ग्रिशन फोर्स से हम, यान इसन ने बलब का विश्कार किया, उसकी थूरी को पढ़के हमने आज ये टूग लाइटे बनाई हैं, यानि कि शुरू में जो बलब बना, वो बहुत ही लोग इसम का था, और आइस्ता इस्ता उसकी थूरी अगर ना होती, अगर हम बोलते हैं कि एडिशन की थूरी फेल है ये बुक में लिखी गई है, इसको एक तरफ हैंग तो, ऐसा नहीं है, तो हमने उस चीज़ को मानना पड़ेगा, उस चीज़ को सविकार करना पड़ेगा, कि जो लिखा है सास्त्रों में, जो लिखा वेदों में, फिर कुछ लोग बोलते हैं ये वेद सास्त्र कहां से आए ये वेद सास्तर भी तो मनुष्ट ने लिखे हैं, लेकिन परमात्मा की वानी जो है, परमात्मा की वानी फिट कर देता परमात्मा अपने भक्त के अंदर, जैसे बालमिक जी ने रमायन लिखती थी बहुत सालों पहले, और इसी तरह है जो हमारे वेद सास्तर परमात्मा लग oni जीट को समझ नहीं आथा जिन लोगों को सम्ज नहीं पता नहीं कि कि हमें कि बढ़ने का समय नहीं अरे वेड पढ़ने का समय नहीं आपके बास सदकोर रामपाजी कि बिल्कुल डिरेक्ट आपको प्रमान दिखाने किताबों के अंदर अगर आप वास्तित्ता में पढ़े लिए हैं मैं अपने अधापक समाज से शिख्षक वर्ग से और स्टुडेंट्स से एम्मे तक मैंने टीज़ किया है आज भी कर रहा हूं मैं सभी अपने शिख्षक वर्ग से यह प्रार्थना करता हूं यह हाथ जोड़के विंति करता हूं कि एक बार आप अपने पुरूप को जैसे हम कोई भी स्वाल निकालते हैं या तो उसमें क्या करते हैं एक फार्मूला होता उस फार्मूलों को देखते हैं अगर फार्मूला नहीं लगता है तो वह समझ हाली नहीं हो सकता तो इसलिए फिर भी सद्कुरामपाल जी जो आपको परमान बता रहे हैं और एक कमाल की बात कर रहे हूं डिशनी देखी आप डिशनी वे सब्दों के मिलिंग देखी आप और फिर भी बोलने हैं कि सद् इंदा करता है करते हैं कोई कुछ कहता को बुझे यह समझ नहीं आ रहा कि हम लोग इतने पढ़े लिगे होगे इतने एजुकेटीड होके भी इन चीज़े को सबीकार क्यों नहीं करने वह परमात्मा की मर्दी है जिसकी बूद्ही खोलते हैं जैसे मेरे जैसे दास की सद्वधार Extra Bariv Ann così यानी कि 17 और रौ का सभभाने जान प्रमनी इता वहा πरमाने नहीं इन्याओंD तो यह 12 में जोनेते इन दिया है रखारेत हमहें घ्रम बतना रहे हैं और आधारित हम्हें बता और अपने आपको ज्यानी मानते हैं केवल ज्यानी ही मान लेना मतलब पूर्णता नहीं होती केवल हमने ज्यानी मान लिया अपने आपको अगर हम जिस दिन आपको पूर्ण ज्यानी मान लेंगे तो इसका मतलब क्या है हम ज्यानी नहीं रहे यानिकि हमने इच्छुक बनना है वही शिकाते ही हमारी हमने जो जो टीटिंग लाइन वही भी शिकाती है कि हर आदमी पूरी जिंदगी जो है student रहता है पूरी जिंदगी शीखता रहता यानि हमें जिग्यासू बन के रहना चाहिए जब हम जिग्यासू बनेंगे तभी शीख पाएंगे अब कोई किताब को ख सब्सक्राइब करने लिए लेकिन फिर भी कुछ लोगों को समझ नहीं आदा अब तो सुभीकार करने लगे जापक वक्से मेनी बात्चीत होती रहती वो बोलते हैं कि वास्तुक में जो है अथंटिक जो है प्रूफ दे रहे हैं और उस चीज को सुभीकार करने लगे और कुछ लोग जो सुभीकार नहीं करें प्रमात्मा की दाया थे मालिक उनको सत्भूदी देगा और वो जहाई स्ग्यान को सुभीकार अवश्च करें कि बहुत अच्छी बात बता है आपने के यदि हम समझदार हैं हम पड़े लिखे हैं तो हमें सुभूत को मानना ही चाहिए और प्रम्शन सत्गूरामपाल जी महराज जो अपना सच्छन करते हैं वो सभी दार्मिक गरमसों के आदार पर आल दा होली सेक्सिज और एक साइंटिफिक और लोजिकल वे में वो भक्ती बता रहे हैं भक्ती करवा रहे हैं सबह समाज से भी और सभी अपने सजालों को तो परम्शन सत्गूरामपाल जी महराज ने जो आप लोगों को भक्ती दी है या समाज को भक्ती दे रहे हैं बिलकुल एक साइंटिफिक रीजन से जैसे एक टीचर अपने सुड़ेंट को पढ़ाता है तो ऐसे ही संत्रामपाल जी महराज अपने फोलोवर्स को अपनी भक्ती दिखाते हैं बक्ती समझाते हैं और वर्तवान के किसी भी धर्म गूरू ने इस पैटरं को फोल्वप नहीं किया है तो क्या कहना चाथे जाना जाएं आप सब्भसमाज को इसके बारे में इसके बारे में। मैं जो है एक सिक्षाफ सास्त्री होने के नाते यही कहना काँगा कि जो आज तक हम ग्यान दे रहे हैं हमने यानि या जो ग्यान हमारे रिशी मुनियों ने या जो वर्तमान के जो भी गुरू दे रहे हैं सद्गुर्रामपाल जी उनको गलत नहीं बता रहे हैं सद्गुर्रामपाल जी यह नहीं कह रहे हैं यानि कि सद्गुर्रामपाल जी यह करना चाहते हैं कि वो जो पुजा बताते हैं जो भक्ती बताते हैं उस भक्ती के वे को हमने चेंज करना है ना सद्कुर्रामपाल जी किसी भी देवी देवता को सुड़वाने की कह रहे हैं यानि के way of worship जो method बता रहे हैं सद्कुर्रामपाल जी वो ये बता रहे हैं कि method जो हमारे वेदों के according हमारे गीता बाइबल गुरान के according जो भक्ति उसमें बताई है उसको हमने करना चाहिए और फिर उसके लाव देखिए लाव अपने आप ही होंगे जब हम हमारे वेदों के according हमारे जो इतने सालों पुराने हजारों सालों पुराने वेद हैं गीता कुरान बाइबल है उसके according हम जब भक्ति करेंगे तो यह दो रिल्टी दिखरी है कि हमें जो अफाइदा होगा तो प्रमसन सत्वूरामपाल जी महाराज की जो सत्संग होते हमने भी सुना है आप लोग भी सुनी रहे हैं हमने भी देखा है उनको कि वो सभी होरी टेक्स कि अधार पर अपने सत्संग बताते हैं समझाते हैं सुनाते हैं प्रोजेक्टर के बाद दिखाते हैं वर्तमान का कोई विशंत इस मेथड को टच्वी नहीं करता है कि वो आपने से डालों कुछ दिखाए कुछ समझाए कुछ सुनाए उर्तमाज में एक ब्रह्मना फेली हुए एक पंट्राडेक्टिशन स्टेट्मेंट समाज के तरफ से आ रही है जिसे आप कह रहेंगे इंट्रलक्ट्ट्वल सोसाइटी सियाप्ती है कि संत्रामपालजी महाराज दूसरे संतों की महनतों की निंदा करते हैं तो क्या कहना चाहते हैं इसके बारे में मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि उन लोगों को ग्यानी नहीं है या वो संत्रामपालजी का ग्यान सुनना नहीं चाहते चाहिए वो उनकी जैल्सी लगा लीजिए चाहिए उनकी अग्यानता लगा लीजिए चाहे उनकी मुल्खता लगा लीजिए कुछ उन लोगों को पता है कि सद्गुर रामपाल जी जो भी ग्यान दे रहे हैं वो बिलकुल ट्रू दे रहे हैं बिलकुल अथंटिक दे रहे हैं पुरूप के साथ दे रहे हैं जैसे किसी भी यानि कि अपराद का अपराद की कोई न कोई जो है धारा लगती है और उस धारा का पता हमें स्विधान में लगता है कि इस अपराद हम अगर किसी आदमी को कोई मारता है या कोई एक्सिडेंट करता है या किसी कोई हत्या करता है तो उसका अपराद जो हमारे सुभिधान में लिखित है और उस सुभिधान में जो लिखित है वही दारा उसमें लगती है तो ये चीज पतानी क्यों यह संत्त्रोंगे जो सभीकार नहीं करना चारहे और क्या करना है लेकिन कुछ निचे पकाते हैं कि आज वो जमाना नहीं रहा है कि हम प्रगाए बढ़ेबगा रखे या लालकपड़े पहने की असफिक नहीं होगा आप इंटर्णेट का जमाना है कंपूटर का जमाना है 21 सदी से भी बहुत आगे निकल सोगे चान तक बहुन सोगे हम लोग यानि कि हमें अब कोई भैका नहीं सकता ये रियल्टी है ये बिल्कुल वास्तिकता है कि भैकाने वाले जो भी लोग है यानि कि किसी ने बोल दिया ये पत्थर है इसको पूदो अब ऐसी पीडी नहीं है हमारे से नेक्स्ट पीडी अब भी है लेकिन अब भी हमारे से नेक्स्ट जो पीडी है वो बिल्कुल ही सुथकार नहीं करेगी अगर कोई पूर्फ नहीं देगा कि इस कीज़गा तो आगे आने वाले जो पीडी है वो बिल्कुल ही नहीं सुखार करेगी इस बात को ये बिल्कुल ये संट शोड़ दें इस बात को जितने भी संट महंट बने बैठे हैं ये जो गंजे हुए बैठे हैं ये अपने आपको ये समझ लेना कि अब आगे इनकी दाल गलने वाली बिल्कुल नहीं है और कवीर शाहब का ग्यान आप चलेगा शद्गुराम पाल जी बोलते हैं कि और ग्यान सब ग्यान एड़ी कवीर ग्यान सो ग्यान और जैसे गोला तोब का करता चले मतान इसका मतलब यह है कि कवीर साथ का ग्यान जो इतने दिनों से इन लोगों ने दवाय हुआ था अब उसका जो है सुर्य उद्य हो चुका है और ये अपने आपको अगर बचना चाहते हैं तो इस परूफ के साथ जो सटकुर रामपाल जी ग्यान दे रहे हैं उस परूफ के साथ और उन सबूतों के साथ जो है सटकुर रामपाल जी की सरन में आ जाईए तो आपका जीवन बच जाएगा आपके अन्याईयों का जीवन बच जाएगा और आप जो है इतने बड़े मात्माइगी साड़ में भी जा सकते हो थांकियो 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 सो मच